Presenting Arena Square by Empire Arena. इस प्रोजेक्ट को डिजाइन किया है इंटरनेशनल आर्किटेक्ट हफीज कॉन्ट्रैक्टर ने। ये एक रेसिडेंशियल प्लस कमर्शियल प्रोजेक्ट है जिसमें आपको मिलता है separate commercial space for your shops and offices. इसी के साथ आपको मिलता है 1, 2 एंड 3 BHK के लग्जरियस रेसिडेंशियल अपार्टमेंट। इस प्रोजेक्ट की एमिनिटीज में आपको मिलता है swimming pool, club house, garden, indoor outdoor game, multipurpose hall, साथ ही साथ और भी बहुत कुछ। इतना ही नहीं, international school, colleges, hospital, railway station, ये सब सिर्फ और सिर्फ 5 से 10 मिनट के फासले पे। सो, क्यों रहना ऑर्डिनरी जब मिल रहा है luxury? Do contact for more details. www.arenasquare.in।
आप देखो ना, मुख्यमंत्री जी ने क्या कहा कि इसकी इंक्वायरी लगा दिया। स्लो वोटिंग हुई तो मुम्ब्रा का भी परसेंटेज माइनस हुआ। वोटिंग सही चलती थी तो मुम्ब्रा का परसेंटेज 55 और 60 जाता था। लोगों का नाम न मिलना, एसएमएस तो करते हो कि आप आइए वोट डालने के लिए, लेकिन जब वहाँ वोटर पहुँचता है तो जिसको आपने मैसेज दिया, आपकी यादी के थ्रू दिया आपने, उसका नाम है, आपने नाम जो लिखा है सही है, उसमें स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, कहीं उम्र का प्रॉब्लम आ गया, डिस्क्वालीफाइड कर देते हो कि नहीं ये आपकी उम्र 70 साल है, ये आपका वोट नहीं होगा। आपको वोट में आसानी करना चाहिए कि हम कितनी अच्छी फैसिलिटीज़ दे दें कि वोट का परसेंटेज बढ़े। अवार्ड साहब भड़के, मैं भड़का, आप लोग भड़के, आप हमको बुला रहे हो, उसके बाद फिर हम कह के भगा रहे हो। और चुनाव आयोग तो एकदम, अ, खाली कपड़ा पहन के, सूट पहन के घूम रहे हैं कि हम लोग जब अंदर घुस गए तो एक पुलिस वालों को मिर्गी आ गई।
जो महाराष्ट्र के जो वोटर है उनके साथ एक घोर लापरवाही जो है बरती गई।
टोटल स्लो वोटिंग हुई है पूरे महाराष्ट्र के अंदर। एक, अ, बाप का वोटर न्यू इंग्लिश स्कूल, बेटे का नाम अब्दुल्ला पटेल के घर के 6 वोट 6 अलग-अलग स्कूलों में। आप बताइए कि एक वोटर को आप इतना दौड़ा दोगे, इतना दौड़ा दोगे कि वो वोट डालेगा ही नहीं। अरे आप ऐसी कोई टेक्नोलॉजी लाओ कि आदमी घर बैठे वोट कर दे। वही 1945 वाली व्यवस्था है, आज भी आपके पास वही है, बाप का नाम कुछ, माँ का नाम कुछ, मराठी में अलग नाम, वो इंग्लिश में अलग नाम। चुनाव आयोग मजाक में ना ले, इस देश का नागरिक चुनाव आयोग के खिलाफ भी खड़ा होगा, क्योंकि हमारे पैसे से आप राज कर रहे हो, आप इस तरीके से परेशान करते हो। इसीलिए इस देश में परसेंटेज ऑफ वोटिंग गिरते जा रही है, लोगों का विश्वास आपके ऊपर से खत्म होते जा रहा है।
मैं हूं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. 20 मई को लोकसभा चुनाव का मतदान हुआ था, लेकिन बड़ी संख्या में लोग अपने घरों से निकलकर वोट डालने के लिए पहुंचे थे। लेकिन ये कहा जा रहा था कि जो वोटिंग की जा रही है उसकी वो जो है काफ़ी धीमी कराई जा रही थी और इसको लेकर जो है चुनाव आयोग पर भी सवाल उठने लगे कि जिस तरह से लोगों के पास चुनाव आयोग की तरफ से मैसेजेस आ रहा है कि आप घर से निकलकर वोट करें, एक एक दिन में तीन तीन चार चार बार मैसेज आ रहा है। वहीं जिस दिन वोट हो रहा था 20 मई को, उस दिन लोग घंटों लाइन में लगे रहे, पसीने से डूबे रहे। लचर व्यवस्था जो है चुनाव आयोग की तरफ से की गई थी। जिस तरह से एक पर्व के तौर पर जाना जाता है कि लोग जिस दिन वोट करते हैं, अपने उम्मीदवार का चुनाव करते हैं, कहीं ना कहीं ये किसी त्यौहार से कम नहीं होता है। लेकिन चुनाव आयोग की तरह से जिस तरह से लापरवाही बरती गई, इसको भी लेकर पूरे महाराष्ट्र में जो है सवाल खड़े हो रहे हैं। हमारे साथ शरद चंद्र पार्टी एनसीपी के जो है नेता हैं सैयद अली अशरफ भाई साहब, उनसे बात करेंगे। भाई साहब, क्या बताएंगे आप जिस तरह से आज कई अखबारों में भी चुनाव आयोग के जो है खबरें छपी हैं, लापरवाही बरतने की जो है आरोप लगी लगाया गया है और जो है ऐसा बताया गया कि आर्टिकल में कि जो चुनाव आयोग के जो अधिकारी थे वो कहीं ना कहीं घूम रहे थे। तो क्या बताएंगे आप, पूरे मामले को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, सबसे पहले तो मैं मुम्ब्रा कौसा के लोगों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि 25 साल बाद पार्लियामेंट के अंदर वोट माइनॉरिटी कम्युनिटी ने भरपूर किया। उसके लिए मैं तमाम लोगों को, तमाम तंजीमों को, तमाम लोगों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। दूसरे, आपने जो सवाल मुझसे पूछा, ये सवाल आज टाइम्स ऑफ इंडिया में भी है, एनबीटी के अंदर भी है और नवभारत टाइम्स के अंदर भी है। चुनाव आयोग एक अलग संस्था है जो हमारे पैसे से चलती है, जनता के पैसे से चलती है। और जितनी गड़बड़ियाँ, ये स्लो वोटिंग का कारण ये था कि अगर स्लो वोटिंग हुई तो मुम्ब्रा का भी परसेंटेज माइनस हुआ। अगर वोटिंग सही चलती थी तो मुम्ब्रा का परसेंटेज 55 और 60 जाता था। लेकिन लोगों का नाम न मिलना, लोगों की उम्र, जब आप आयोग एक, एक अलग संस्था है, उनका काम है निष्पक्ष चुनाव कराना, तो आप इतना अड़ंगा डालते हो, आप एस एम एस तो करते हो कि आप आइए वोट डालने के लिए, लेकिन जब वहाँ वोटर पहुँचता है तो जिसको आपने मैसेज दिया, आपकी यादी के थ्रू दिया आपने, उसका नाम है, तो आपने नाम जो लिखा है सही है, उसमें स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, कहीं उम्र का प्रॉब्लम आ गया कि एक बच्ची की उम्र 35 साल है लेकिन लिखा है सामने 70 साल, लिखा आपने है, चुनाव आयोग की यादी है, तो आप उसको कम से कम मॉरली ग्राउंड पे उसके देखने के बाद आप उसको करेक्ट को करो, आप उसको डिस्क्वालीफाइड कर देते हो कि नहीं ये आपकी उम्र सत्तर साल है, ये आपका वोट नहीं होगा। तो आपको वोट में आसानी करना चाहिए कि हम कितनी अच्छी फैसिलिटीज़ दे दें कि वोट का परसेंटेज बढ़े। आप तो वहाँ घूम रहे हो, हमारे यहाँ आप ले लीजिए जोनले, क्या नाम है, B S Jondhle, sorry Saint John English High School के पास कि आखिरी वोटर को चिट्ठी दी गई कि छः बजे कि यहाँ तक लोग वोट देंगे। उसके बाद उन पांच लोगों को बाहर ही रोक दिया, बंद कर दिया, गेट बंद कर दिया। अवार्ड साहब को आना पड़ा, मुझे जाना पड़ा, हम लोग वहाँ गए। उसके बाद चीख पुकार हुई, अवार्ड साहब भड़के, मैं भड़का, हम लोग भड़के। उसके बाद फिर उनको लिया, उस वोटर को अंदर लिया, फिर वोट डालने दिया। मतलब आप निष्पक्ष चुनाव बॉडी हो, आप एक अलग संस्था हो, लेकिन आप इस तरीके का वोटर के साथ जो आपका गंदा रवैया है, ये कहीं ना कहीं चुनाव आयोग की, चुनाव आयोग का कहीं ना कहीं फेलियर दिखा रहा है। इस पूरे मुल्क के अंदर फेलियर दिखा रहा है कि आप वोट कराने वाले, आपको रिक्वेस्ट करके लेना चाहिए, आप हमको बुला रहे हो, उसके बाद फिर हमको झटका दे के भगा रहे हो। और व्यवस्था बिल्कुल ख़राब थी ना ना। और चुनाव आयोग तो एकदम खाली कपड़ा पहन के, सूट पहन के घूम रहे, ये मास्टर और टीचरों को लगा देते काम पे ना ना, पूरा काम कराते रहते कराते रहते और इलेक्शन के दिन जो है ये सक्सेस नहीं करा पाते। ऐसी ऐसी जगह बूथ बना था इस्लाम भाई, इस्लामुद्दीन भाई ग्राउंड के अंदर कि हम लोग जब अंदर घुस गए तो एक पुलिस वालों को मिर्गी आ गई, वो हमारे यहाँ ऊपर आने लगा, उसमें ना वो नीचे गिर गया बेचारा, है ना। तो वेरी सैड, चुनाव आयोग से तो बड़ी नाउम्मीदी हुई है। अगर ये परसेंटेज और स्लो पोलिंग ना होती तो ये मुम्ब्रा का परसेंटेज
आज आज जो आर्टिकल देखेंगे अखबारों में आया है, उसमें साफ तौर पर लिखा गया है कि लोकतंत्र के सबसे बड़े उत्सव के साथ जो है खिलवाड़ किया गया है। कहीं न कहीं ना कहीं जो महाराष्ट्र के जो वोटर है उनके साथ एक घोर लापरवाही जो है बरती गई है।
मजाक किया गया। पूरे महाराष्ट्र के वोटरों के साथ घोर लापरवाही, क्या एकदम घोर लापरवाही की गई है। टोटल स्लो वोटिंग हुई है पूरे महाराष्ट्र के अंदर। आप देखो ना, मुख्यमंत्री जी ने क्या कहा कि इसकी इंक्वायरी लगा दिया।
हाँ, महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे, उन्होंने भी ऐतराज़ जताया है कि जो स्लो वोटिंग हुई है आखिर क्यों हुई है, इसके लिए जो है इंक्वायरी जांच के भी आदेश दिए।
महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी ने ऐतराज जताया, उसकी इंक्वायरी करना है। बिल्कुल बिल्कुल जांच के आ जाओ। हमको डर लग रहा है क्योंकि चुनाव आयोग की देखिए आप एक सुप्रीम कोर्ट में रीट है जो इन्होंने परसेंटेज बढ़ाया है, एक करोड़ समथिंग वोटर बढ़ा है, है ना। तो ये क्या कुछ खेल तो नहीं होगा बाद में कि इनको बीस बीस हज़ार बाईस बाईस हज़ार वोट लगा के जिताने हराने का खेल तो नहीं होगा। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला करता है। लेकिन चुनाव आयोग से मायूसी हुई है और उनके अंदर बैठे हुए लोगों से भी मायूसी हुई है कि इस तरीके से उनको नहीं करना चाहिए। जब आपने हमको दावत दे के बुलाया वोट डालने के लिए, उसके बाद कम से कम आपकी कोशिश है।
जो यादी आई, यादी में भी काफ़ी गड़बड़ी थी कि जैसे एक एग्जांपल बता रहा हूँ कि जैसे आप हम रहते हैं आनंद कोलीवाड़ा में और हमारा वोट आ रहा है डालने के लिए वाई जंक्शन के पास, इतनी दूर लोगों को चल के जाना पड़ रहा है। किसी किसी की पूरी बिल्डिंग का नाम ही यादी से गायब है,
आपको मैं बताऊँ, आप हंसोगे, मैं ना, मैं चुनाव आयोग के लोग भी अगर इसको देखें तो इससे कुछ संज्ञान ले ले। एक फैमिली, एक बाप का वोटर न्यू इंग्लिश स्कूल, बेटे का नंबर अब्दुल्ला पटेल, बेटी का नंबर सेम बोजेस, है ना, मतलब उन्होंने पूरे मुम्ब्रा में घूम घूम के वोट दिया, रहने वाले सेंटर कौसा के। उन्होंने पूरे उनके घर के छः वोट छः अलग अलग स्कूलों में, मुम्ब्रा का स्कूल गोलाई नगर, मुम्ब्रा के वोटर्स का आ, क्या नाम है, ठाकुरपाड़ा का वोटर पुलिस स्टेशन के अपोजिट साइड का, उसका वोटर कलवा, कलवा आ, क्या नाम है, गोलाई पाड़े के अंदर। आप बताइए कि एक वोटर को आप इतना दौड़ा दोगे, इतना दौड़ा दोगे कि वो वोट डालेगा ही नहीं, तो फिर आप कैसे बोलते हो कि हंड्रेड परसेंट वोटिंग करे, पोलिंग करे।
जबकि उसके घर के बाजू में ही पोलिंग बूथ है, जबकि घर के बाजू में ही पोलिंग बूथ
घर के बाजू में उसके तीन तीन पोलिंग बूथ, वहाँ से लेके मुम्ब्रा, मुम्ब्रा देवी तक पो, पो, पोलिंग बूथ, सेंट जॉन, ये तमाम पोलिंग बूथ, उसका नंबर लगा है वहाँ। तो सबसे पहले तो चुनाव आयोग जो है, ये जो इलेक्शन के दिन जो डायरेक्शन देता है ना, ऑफिसरगिरी बताते हैं ना, उससे बेहतर है कि उसके ऊपर अच्छा काम करें। पार्लियामेंट की यादी को मुम्ब्रा के लोगों को मुम्ब्रा में डालने को दें, है ना, और कलवा के लोगों को कलवा में डालने के लिए। मुम्ब्रा का आदमी कलवा जाके वोट डाल रहा है, ये इससे बड़े आज के दौर में, मोबाइल के दौर में, इतनी टेक्नोलॉजी के बाद, digital India, make in India, सारे इंडिया फेल हो गए, समझे ना।
और डिजिटल इंडिया का जो नारा दिया जाता
आप डेटा कलेक्ट कर रहे हो, आप आपके पास डेटा मौजूद है, अरे आप ऐसी कोई टेक्नोलॉजी लाओ कि आदमी घर बैठे वोट कर दे। इस तरीके के तब आयोग का नाम होगा कि हिंदुस्तान में सबसे बड़े लोकतंत्र में सबसे बड़ा पर्व इतने सुकून से होता है कि लोग 98% पोलिंग करते हैं। आप वो व्यवस्था लाने के बाद वही 1945 वाली व्यवस्था है, आज भी आपके पास वही है, बाप का नाम कुछ, माँ का नाम कुछ, बेटे का नाम कुछ, बेटी का नाम कुछ, है ना, मराठी में अलग नाम, वो इंग्लिश में अलग नाम, एज है उसकी 35, नाम आपने दावत दिया उसको, एसएमएस डाल रहे हो, वो जब वो पहुंच रही तो उसके आगे लिखा हुआ 60, है ना, तो आप बोल रहे हो कि आप वोट नहीं डाल सकते, सेम नेम सेम हुआ है, है ना। तो इस तरीके की जो है ना बहुत ज़्यादा वो किया है। और चुनाव आयोग मजाक में ना ले, इस देश का नागरिक चुनाव आयोग के खिलाफ भी खड़ा होगा इस्लामुद्दीन भाई, और खड़ा होना चाहिए, क्योंकि हमारे पैसे से आप राज कर रहे हो, हमारे पैसे से आपका सेटअप चल रहा है, हमारे पैसे से आप अलग आयोग बने हुए हो, ये जनता का पैसा है, हमारा पैसा है, उसके ऊपर आप टाई लगा के घूम रहे हो। आपको एक सेंट्रल बॉडी बनाया गया, आपको देश की कि निष्पक्ष चुनाव कराओ, आप इस तरीके से परेशान करते हो। इसीलिए इस देश में परसेंटेज ऑफ वोटिंग गिरते जा रही है, लोगों का विश्वास आपके ऊपर से ख़त्म होते जा रहा है। ये सबसे बड़ी चूक और सबसे बड़ी अव्यवस्था ये चुनाव आयोग की है।
<clears throat> तो आपने सुना कि जिस तरह से महाराष्ट्र में जो 20 मई को चुनाव हुआ था, उस दिन भी काफ़ी हंगामा हो रहा था। लोग सवाल उठा रहे थे कि आखिर इतनी धीमी जो है, इतनी स्लो वोटिंग क्यों कराई जा रही है, और इस पर जो है सभी दलों के जो नेता हैं उन लोगों ने भी आवाज़ उठाई थी और महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे ने भी अब इस मामले को संज्ञान में लिया है और इसे जो है जांच के आदेश भी दिए हैं।